Hello friends, this is Nilopher Neha Khan और welcome to our youtube channel SHIKSHAALAYA। तो आज हम बात कर रहे थे hindi pedagogy के बारे में, जिसमें कि ये सिक्स चैप्टर है। हमारे चैप्टर वाइज सीरीज चल रही है, जिसमें हमारी कोशिश यही रहती है इजी वे में आपको कॉन्सेप्ट समझाने की। तो आज हम बात करेंगे भाषा कौशल के बारे में। इसे हम दो या तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे इस चैप्टर को। क्यों? क्योंकि ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ कि इस चैप्टर में से हर साल दो, तीन, इवन चार तक क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आप समझ ही सकते हैं कि हमारा कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे किसी भी टेट को निकालने के लिए hindi pedagogy, hindi pedagogy में। तो अगर बात करें भाषा कौशल की, तो भाषा कौशल के लिए आपके पास आपको सुनना आना चाहिए, ठीक है, आपको लिख बोलना आना चाहिए, आपको लिखना आना चाहिए और आपको पढ़ना आना चाहिए, ठीक है। तो अगर हम बात करें भाषा कौशल के बारे में, तो पहला पॉइंट है हमारा संप्रेषण स्थापित करने के लिए। देखिए, जैसे, जैसे कि आप जानते ही हैं, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, उसे समाज में रहने के लिए दूसरे व्यक्तियों से अपने संबंध स्थापित करने पड़ते हैं। तो वो संबंध स्थापित कैसे कर सकता है? स-, संप्रेषण द्वारा, ठीक है, बातचीत द्वारा। तो बातचीत द्वा-, बातचीत करने के लिए आपको सामने वाले व्यक्ति को सम-, सुनना पड़ेगा। सुनना क्या कि मतलब सामने वाला जो व्यक्ति है वो क्या बोल रहा है वो आपको समझ आना चाहिए। दूसरा, मौखिक अभिव्यक्ति। मौखिक अभिव्यक्ति की बात करें तो जो आप बोलना चाहते हैं वो सामने वाले व्यक्ति को भी समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब आप कुछ भी नहीं बोल सकते, ठीक है। तीसरा है पाठन। पाठन मतलब जब हम किस पढ़कर कुछ ग्र-, कुछ नॉलेज, कुछ जानकारी ग्रहण करते हैं। चौथा है लिखकर, जब लिखकर हम अपने विचारों को व्यक्त करते हैं, ठीक है। तो दूसरा हमारा पॉइंट है भाषा शिक्षण का उद्देश्य। देखिए, भाषा शिक्षण का जो उद्देश्य है वो इन चारों कौशलों में आपको दक्षता प्राप्त करने, दक्षता आनी, दक्ष, आप दक्ष हो जाओ उसमें। दूसरी चीज, आप उन, इन चारों कौशलों का विकास कर सकें, ठीक है। तो भाषा शिक्षण का उद्देश्य यही है कि किसी भी व-, बच्चे को या फिर किसी भी व्यक्ति को जिसे आप भाषा सिखाते हैं उसे इन चारों में दक्षता प्राप्त होनी चाहिए। जैसे उसे सामने वाले व्यक्ति की बात समझ में आनी चाहिए, जैसे कि श्रवण कौशल मतलब सुनकर अर्थ ग्रहण करने वाला। दूसरा है हमारा मौखिक अभिव्यक्ति। मौखिक अभिव्यक्ति या मौखिक कौशल या वाचिक कौशल भी इसे कहते हैं। इसमें क्या होता है कि आप जो बोल रहे हैं वो सामने वा-, वाले व्यक्ति को समझ में आए, या फिर आपकी जो भाषा है वो भाषा आप इस तरीके से शब्दों का चयन करेंगे कि वो सामने वाले व्यक्ति को समझ आए।
तीसरा हमारा प्रकार है पाठन कौशल। पाठन कौशल में जब हम पढ़कर कोई अर्थ ग्रहण करते हैं उसके बारे में बात करते हैं। चौथा हमारा होता है लेखन कौशल या फिर लेखन कौशल। लेखन कौशल में हम बात करते हैं जब हम लिखकर किसी को अपने विचार व्यक्त करते हैं। देखिए, तीसरा हमारा पॉइंट है कि ये चारों जो कौशल जो मैंने आपको बताया, श्रवण, मौखिक और पाठन, पाठन कौशल, लेख, लेखन कौशल, ये सारे अंत संबंधित हैं और एक दूसरे पर भी पर निर्भर है। कैसे कि अगर कोई व्यक्ति सुन नहीं सकता तो वो भाषा नहीं सीख पाएगा। रीजन क्या है इसका कि जब कोई बालक छोटा होता है तो वो ज्यादातर चीजें, जितनी भी चीजें सीखता है वो अनुकरण करके सीखता है, नकल करके सीखता है। तो जब बच्चा, बच्चे को कोई चीज समझ ही नहीं आएगी, उसे सुनाई नहीं देगा, तो वो उसका अर्थ ग्रहण नहीं कर पाएगा। जब वो अर्थ ग्रहण नहीं कर पाएगा तो वो सामने वाले व्यक्ति के सामने अपने विचार व्यक्त कर भी नहीं सकता। ठीक है, तो इसमें जरूरी है कि आपके ये तीनों जो कौशल हैं इसमें आपको दक्षता प्राप्त होनी चाहिए, तभी भाषा कौशल का उद्देश्य पूरा होता है। चौथा हमारा प्रकार है सर्वांगीण विकास। देखिए, किसी भी व्यक्ति के सर्वांगीण विकास के लिए ये चारों कौशल उसे आने चाहिए या फिर चारों कौशलों में उसे दक्षता प्राप्त होनी चाहिए। इससे क्या होगा, व्यक्ति अपने विचारों को व्यक्त भी कर सकता है और सामने वाले इंसान के इंसान के विचारों को ग्रहण भी कर सकता है। तो चार प्रकार के हमारे कौशल होते हैं। पहला होता है हमारा श्रवण कौशल, जिसमें हम सुनकर कोई चीज अर्थ ग्रहण करते हैं। दूसरा हमारा होता है मौखिक कौशल या फिर इसे वाचिक कौशल भी कहते हैं। तो इसमें क्या है, आप अपने विचारों को अभिव्यक्त करते हैं। चौथा हमारा है पाठन कौशल। पाठन कौशल मतलब पढ़कर किसी चीज का अर्थ ग्रहण करना। और, और जो चौथा है हमारा वो है लेखन कौशल। लेखन कौशल जैसे कि आप अपने विचारों को किसी व्यक्ति के सामने अभिव्यक्त कर सकें। अब देखिए, इन चारों में जो जो डिफरेंसेस इन्हें अलग करते हैं, श्रवण कौशल और हमारा पाठन कौशल, ये होते हैं ग्रहणात्मक कौशल। मतलब इन दोनों कौशलों में हम किसी के विचारों को ग्रहण करते हैं अपने अंदर। जैसे हम सुनकर भी किसी के विचारों को अपने अंदर ग्रहण करते हैं और पढ़कर भी उनके विचारों को अपने अंदर ग्रहण करते हैं। लेकिन जो मौखिक और लेखन कौशल है, इन कौशलों में हम अपनी विचारों को अभिव्यक्त करते हैं। ठीक है, तो उत्पत्ति, तो ये जो होता है इसमें क्या करते हैं, हम अपने विचारों को अभिव्यक्त करते हैं। तो ये इसे अलग कौशल के रूप में इन्हें दो भागों में डिवाइड किया जाता है, जिसमें कि हम ग्रहणात्मक कौशल हम किसने कहते हैं, श्रवण और पाठन को, और अभिव्यंजनात्मक कौशल किसे कहते हैं? मौखिक और लेखन कौशल को। अब दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं कि श्रवण और पाठन कौशल में इसमें हम किसी भी व्यक्ति के विचारों को ग्रहण कर रहे हैं, और जहां मौखिक और लेखन कौशल की बात करें तो यहाँ पर हम अपने विचार किसी सामने वाले व्यक्ति के सामने रख रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं श्रवण कौशल के बारे में। श्रवण कौशल क्या है? तो श्रवण कौशल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी व्यक्ति के सर्वांगीण विकास के लिए, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसे को ही माना जाता है। जैसे कि आप जानते ही हैं कि बच्चा जब होता है तो वो अनुकरण करके अनुकरण करके चीजें सीखता है। तो अगर कोई बच्चा जन्म से बहरा होता है तो आप ये चीज देख सकते हैं कि वो बोलने में भी बोल भी नहीं पाता, या फिर बोलता है तो वो शब्दों का चयन सही से नहीं कर पाता, या फिर बिल्कुल शून्य के बराबर वो चीजों को समझ पाता है या फिर जान पाता है। अब इसका पॉइंट वाइज डिस्कशन कर लेते हैं। पहला, अन्य कौशलों को विकसित करने का मुख्य आधार। जैसे कि मैंने आपको बताया कि श्रवण कौशल ही मुख्य आधार बनता है अन्य कौशलों का। जो बच्चा अगर सुन नहीं सकता तो वो बोल भी नहीं पाएगा। देखिए, अगर आप किसी व्यक्ति की बात समझ ही नहीं सकते, सुन नहीं सकते, तो आप अपने विचार कैसे व्यक्त कर पाएंगे जब तक आपको यही ना पता हो कि सामने वाला व्यक्ति आपसे क्या बोलना चाह रहा है। दूसरा हमारा पॉइंट है, यह एक मानसिक प्रक्रिया है। देखिए, यह मानसिक प्रक्रिया क्यों कहा गया है कि जब हम किसी की बातों को सुनते हैं तो हमारे मस्तिष्क में एक क्रिया चलती है जिसमें कि हम उसे ध्यान से सुनते हैं और उस, उसकी बातों को समझने की कोशिश करते हैं। तो यही बात है कि जब हम किसी के व्यक्ति की बातों को सुनते हैं तो हमारा मस्तिष्क सक्रिय रहता है। ठीक है, तो इसीलिए इसे मानसिक मानसिक प्रक्रिया कहते हैं। तीसरा हमारा पॉइंट है, इससे वाचन वाचन कौशल का विकास होता है। वाचन कौशल मैंने आपको बता ही दिया, मतलब मौखिक कौशल। ठीक है, वाचन कौशल का विकास कैसे, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर कोई व्यक्ति सुन नहीं सकता तो वो बोल भी नहीं पाएगा। अगर कोई व्यक्ति सुन से ठीक से लेता है तो वो अपने विचारों को भी ठीक से व्यक्त कर सकता है। चौथा इसका पॉइंट है, इसे अध्ययन की आधारशिला भी कहा जाता है। जैसे कि आपको पता ही है कि किसी भी किसी भी व्यक्ति के विकास के लिए जरूरी है कि उसे चीजें, आपकी चीजें समझ आए। ठीक है, क्योंकि ये जो तीन पार्ट होते हैं, मौखिक कौशल, पाठन कौशल और लिखित कौशल, ये तीनों जो इनका तीनों का जो आधार माना जाता है वो माना जाता है श्रवण कौशल को। जिस व्यक्ति का श्रवण कौशल ही खराब होगा, मतलब उसे सुनने और समझने में दिक्कत होगी, तो वो कभी भी इन तीनों में निपुणता हासिल नहीं कर सकता, ना दक्षता हासिल कर सकता।
पांचवा हमारा पॉइंट है, यह व्यक्तित्व के विकास में सहायक है। देखिए, जैसा कि मैं आपको बता ही चुकी हूँ, किसी भी व्यक्ति का व्यक्तित्व के लिए जरूरी है कि आप सामने वाले व्यक्ति की बातों को समझ पाएं और अपने विचारों को व्यक्त कर पाएं। जब आप तक, जब तक आप किसी की विचारों को समझ नहीं सकते तब तक आप अपने विचार रख भी नहीं पाएंगे उसके सामने। तो इसलिए जरूरी है, आ, किसी भी व्यक्तित्व के लिए जरूरी है कि आप सामने वाले की बातों को समझें और उसके बाद अपने विचारों को व्यक्त करें। देखिए, अब इसकी शिक्षण विधियों के बारे में बात करें। पहली शिक्षण विधि है सस्वर विधि। अब इसमें बात करें तो इसमें क्या होता है कि टीचर जो होती है वो पढ़ती जाती है और बच्चे ध्यान से सुनते हैं। तो इसमें क्या होता है कि बच्चों का जो सुनने का तरीका हो, बच्चे जिस तरीके से सुनते हैं, इसमें टीचर को ये ध्यान रखना चाहिए कि उसका जो बोलने का तरीका है वो सही होना चाहिए और वो एकदम ठीक तरीके से बोल सके। क्यों? क्योंकि बच्चे जो सीखते हैं वो अनुकरण करके सीखते हैं और इस विधि में बच्चों को सिखाने के लिए ही आपको बोलने के लिए कहा जाता है। तो इसलिए जरूरी है कि टीचर जो होंगे वो ठीक से शब्दों का प्रयोग करें। दूसरा हमारा है प्रश्नोत्तर विधि। प्रश्नोत्तर विधि में हम बात करते हैं जब कोई टीचर आपसे कोई क्वेश्चन पूछती है, ठीक है, जब तक आप उसके क्वेश्चन को समझेंगे नहीं तो उसका आंसर नहीं बता सकते। तो इसलिए जरूरी है कि आपकी टीचर आपसे क्या बोल रही है या फिर आप बच्चे से क्या बोल रहे हैं वो शुद्ध होना चाहिए। तीसरा है कहानी सुनाना विधि। कहानी सुनाना विधि में हम बच्चे को एक स्टोरी सुनाते हैं जिसमें कि भाषा के विकास होता है उस बच्चे का। उसमें आ, कई ग्रामेटिकल चीजें भी आप उसे व्याकरण की चीजें भी सिखा सकते हैं और इस तरीके से सिखा सकते हैं कि कहानी सिखाते सिखाते उसे भाषा भी सिखा सकते हैं। चौथा है हमारा श्रुतलेख विधि। श्रुतलेख विधि का मतलब होता है जब हम डिक्टेशन बोलते हैं, ठीक है, जब हम डिक्टेशन बोलते हैं तो बच्चे बहुत ध्यान से सुनते हैं क्योंकि वो उस टाइम उसी को सुनकर लिखते हैं, ठीक है। तो इसलिए जरूरी है कि आप भी शुद्ध बोलें और जो बच्चे सुन रहे हैं वो भी ध्यान से सुने, तभी इस विधि का अच्छे से प्रयोग हो सकता है। देखिए, भाषण विधि। भाषण विधि में भाषण विधि में एक व्यक्ति अपने जीवन के बारे में या फिर किसी भी चीज के किसी भी टॉपिक पे भाषण दे सकता है, या फिर आप ऐसे बच्चों को, ऐसे व्यक्तियों के भाषण सुना सकते हैं जो कि जिनकी हिंदी काफी अच्छी हो या फिर जिनकी लैंग्वेज काफी अच्छी हो, ताकि बच्चे उन्हें सुनकर भाषा के शब्दों को ग्रहण कर सकें, उनके विचारों को ग्रहण कर सकें।
तीसरा सॉरी छठा हमारा है अन्य सहगामी क्रिया। देखिए अन्य सहगामी क्रियाओं में खेल कूद भी आ जाता है, बच्चे जो अपनी क्लासरूम में जो अपने फ्रेंड्स के साथ खेलते हैं और क्लासरूम के अलावा जो उनकी विधि जो उनकी क्रियाएं होती हैं वो सारी क्रियाएं अन्य सहगामी क्रियाओं में आ जाती हैं। तो इसमें भी बच्चे कई प्रकार से भाषा का भाषा सीखते हैं और सुनने सुनना सीखते हैं, ठीक है, सुन सुनते हैं वो ठीक से, और जिसके कारण उनकी भाषा का विकास हो सकता है। चौथा, अब देखिए श्रवण कौशल के शिक्षण हेतु दृश्य श्रवण सहायक सामग्री। देखिए श्रवण कौशल जो है उसके उसके लिए सहायक सामग्री जो हमारी दृश्य दृश्य सहायक सामग्री होती है उनके बारे में बात करते हैं, जिनमें हम देख भी सकते हैं। दृश्य श्रवण सामग्री क्या होती है जिनमें हम देख भी सकते हैं, और कई ऐसी सामग्री होती है जिनमें सिर्फ हम सुनते हैं, ठीक है। तो पहले अगर बात करें हम ग्रामोफोन या टेली टेली टेप टेप रिकॉर्डर की, ठीक है, तो ग्रामोफोन और टेप रिकॉर्डर, इसमें हम किसी भी व्यक्ति की आवाज को सुनते हैं और उसे सुन सुनते हुए भाषा मतलब ध्यान से सुनते हैं और उससे आप बच्चे के श्रवण कौशल का विकास कर सकते हैं। कैसे उन्हें ग्रामोफोन या टेप रिकॉर्डर से कोई भी वॉइस या फिर कोई भी भाषण आप सुनाकर उनके श्रवण कौशल का विकास कर सकते हैं। दूसरा है हमारा रेडियो। रेडियो में जैसे कि आप जानते ही हैं कि इसमें भी कई प्रकार से आपको बोला जाता है, कई प्रकार से लैंग्वेजेस यूज की जाती हैं। तो अगर हम बात करें कि भाषा कौशल के बारे में या फिर श्रवण कौशल के बारे में, तो रेडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तीसरा है हमारा चलचित्र। चलचित्र यानी टेलीविजन यानी टीवी, ठीक है। टीवी में हम देख भी सकते हैं किसी व्यक्ति को और उसकी बातों को भी सुन सकते हैं, तो ये भी हमारे श्रवण कौशल के लिए इंपॉर्टेंट होता है। दूसरा है वीडियो। ओह, चौथा है हमारा वीडियो। चौथे में अगर बात करें, देखिए वीडियो में हम क्या करते हैं, हम व्यक्ति को देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं, तो ये भी हमारे श्रवण कौशल के लिए इंपॉर्टेंट होता है। पांचवा है हमारा कंप्यूटर। कंप्यूटर की अगर बात करें तो कंप्यूटर भी हमारा, इसमें बच्चे देख सकते हैं, लिख सक इसमें लिख भी सकते हैं, टाइप कर सकते हैं बच्चे, और दूसरी चीज़ इसमें बच्चे सुन भी सकते हैं, ठीक है। तो श्रवण कौशल के लिए हमारा कंप्यूटर भी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। अब ये जितनी भी सहायक सामग्री हैं इनमें से क्वेश्चंस किस टाइप से पूछे जाते हैं वो इस टाइप से होते हैं कि आपको एक इनमें से कोई भी एक दे दिया जाएगा, जिनमें जैसे ग्रामोफोन ले लेते हैं। ग्रामोफोन कौन से कौश कौन से भाषा कौशल के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो इसमें आपका आंसर क्या होना चाहिए? श्रवण भाषा, श्रवण कौशल के लिए, ठीक है, जब हम सुनने पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, ठीक है। और इसी टाइप से आपके ये सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो इन इसे ज़रूर याद रखिएगा। और ज़्यादातर जो श्रवण कौशल के लिए पूछा जाता है वो ग्रामोफोन और टेप रिकॉर्डर ही, और रेडियो जो होता है वो ज़्यादा पूछा जाता है, क्योंकि अगर बात करें हम चलचित्र और वीडियो और कंप्यूटर की, तो इनमें एग्जामिनर भी बहुत रेयर ही क्वेश्चंस पूछते हैं, इन दोनों में ही आपके क्वेश्चंस पुटअप होते हैं, तो ज़रूरी है आप इन दोनों को ध्यान में रखें। और ये याद रहे कि ये दोनों जो सहायक सामग्री हैं ये किसके लिए यूज होती हैं? श्रवण कौशल के लिए, ठीक है। तो यहाँ ये हमारी वीडियो ख़त्म होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और चैप्टर वाइज सीरीज़ अगर आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि आपके रिव्यूज़ हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। Thank you.